Hello everyone, Target For IQ में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, एमपी की वैकेंसी ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी है। आई होप आप सभी ने फॉर्म फिल कर दिए होंगे और जिसके भी फॉर्म में कोई त्रुटि रही है वो 10 तारीख से जब इसके ओपन होंगे तो आप 12 तारीख तक, 12 नवंबर तक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद उल्टी गिनती स्टार्ट हो जाएगी, मतलब कभी भी एग्जाम की डेट नोटिफाई हो सकती है। इसीलिए मैं बार-बार कह रही हूँ, बिल्कुल सही समय है, अभी भी आप तैयारी कर सकते हो, लग सकते हो। फिर डेट आने के बाद आप पैनिक करोगे, भाग दौड़ करोगे तो वो फिर काम खराब होता है, वहाँ एक मेंटली प्रेशर भी आ जाता है और टाइम भी हमारा उल्टी गिनती चालू हो चुकी होती है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में MP Accommodation control Act। छोटा सा एक्ट है बट बहुत इंपॉर्टेंट है, 5 नंबर के क्वेश्चन आएँगे ही आएँगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका इंडेक्स देख लेते हैं। हालाँकि इसका कोई रेलेवेंस नहीं है इंडेक्स का, लेकिन फिर भी हमें बहुत ज़रूरी होता है इंडेक्स देख लेना। इससे क्या होता है कि आइडिया लग जाता है कौन सा सेक्शन किस चैप्टर में होगा, तो हम जो एक तुक्का लगाते हैं ना टाइप से, तो उसमें बहुत हेल्पफुल करता है, है ना। एक कॉमन सेंस यूज़ कर लेते हैं कि ये वाला सेक्शन तो इस चैप्टर में आ सकता है। तो सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं प्रारंभिक होता ही है 1 से लेकर 3 तक। फिर आता है रेंट से, क्योंकि रेंट का मामला है तो रेंट से रिलेटेड जो प्रोविजन है चैप्टर नंबर 2, 4 टू 11 तक। उसके बाद आएगा रेंट में दिया है तो कंट्रोल तो होना ही चाहिए किसके ऊपर, सबसे पहले रेंट, अ, लैंडलॉर्ड के ऊपर कंट्रोल लगाता है कि उसे मन मर्जी से क्या नहीं करेंगे, एविक्शन नहीं करेंगे, निकाला नहीं जाएगा। तो इसमें जो ग्राउंड है सेक्शन 12 के अंदर, सिर्फ उन्हीं ग्राउंड के आधार पर निकाल सकते हैं। फिर आता है आपका चैप्टर थ्री ए। अब क्या होता है, बोनाफाइड रिक्वायरमेंट भी होने लग गई। मान लीजिए बुजुर्ग हो गए हैं, आर्मी से रिटायर हो गए, रिटायर होके घर आना चाहते हैं, तो फिर अब आपको चाहिए ना खुद के रहने के लिए भी, तो वो बोनाफाइड वाली चीज़ें जो है chapter twenty three, uh, sorry, three A section twenty three A to J तक, इसमें जो ये जे वाला प्रोविजन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 100% यहाँ से क्वेश्चन आना ही आना है, 3-4 बार रिपीट हो चुका है। फिर आता है, अब रेंट वेंट की बात हो गई, निकाला नहीं जाएगा तो अब पैसे दो भाई, पैसे देने की बात आएगी, वो है चैप्टर नंबर 4, 24 से लेकर 27। उसके बाद आता है, आप सभी जानते हैं रेंट के मामलों के लिए एक ट्रिब्यूनल का गठन किया जाता है, रेंट ट्रिब्यूनल पॉपुलर जिसका नाम होता है, है ना। तो वो उसका अपॉइंटमेंट, उसकी पावर्स, फंक्शंस क्या-क्या होंगे, वो कौन सा चैप्टर बताता है, नंबर 5, ठीक है, 28 से लेकर 36 तक। और फिर बताएगा स्पेशल ऑब्लिगेशंस बताता है लैंडलॉर्ड, और उसमें पेनल्टीज लगाता है, जैसे कि सप्लाई को अननेसेसरी कट नहीं करना है, इस तरह की जो ये चीज़ें होती है। ये कौन सा चैप्टर बताता है, chapter number 6, 37 to 44, very important. इसमें जो पेनल्टीज वाला सेक्शन है वहाँ से क्वेश्चन 100% एक बनता है। लास्ट में मिसलेनियस एक दो बातें बनती है और कोई ज़्यादा खास नहीं है, ठीक है। इस वीडियो के अंत में हम इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो ज़रूर लगाएँगे। इस वीडियो में जो भी आप पढ़ेंगे कम से कम 3 या 4 क्वेश्चन यहाँ से बनते ही बनते हैं, कम से कम बता रही हूँ, ठीक है।
तो सबसे पहले तो यही हो गया कितने चैप्टर कितने हैं, ठीक है, लेकिन ये नहीं बनता है, आजकल ज़्यादा आने लग गए हैं डेप्थ में, तो याद रखना स्टार्ट करो एक्ट नंबर। आजकल जो है देखो एक एक नंबर की मारा मारी है, एक एक नंबर ही गेम चेंजर। क्या होता है कि एमपी का बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पेपर आता है, लेकिन इतनी हाई कट ऑफ क्यों जाती है, क्यों इतने सारे मार्क्स आ जाते हैं, 135, 130, 140, है ना, डेढ़ सौ में से क्यों बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन एक या दो ही क्वेश्चन पूरे उसमें पेपर में पाँच छह क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो गेम चेंजर होते हैं, ठीक है। देखिए एक्ट नंबर है, आपको याद रखना है, एक्ट नंबर 41 है यहाँ पर, क्लियर। प्रेसिडेंट की जो असेंट मिली थी वो 25/12, मतलब 25/12 का मतलब क्रिसमस आता ही है, आप सभी जानते हैं, ठीक है। फिर आता है केम इनटू फोर्स हो गया उसके पाँच दिन बाद ही तीस तारीख को, तीस दिसंबर। क्वेश्चन डेफिनेटली जो ये अंडरलाइन करती जा रही हूँ, क्वेश्चन वाले पॉइंट है सारे, आप चाहें तो इसका वन लाइनर भी बना सकते हैं अपने लिए जो लास्ट मोमेंट में काम आएगा, ठीक है। और हमारा बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, एमपी लोकल एक्ट के लिए स्पेशल चल रहा है और पूरा सिलेबस वाला भी चल रहा है और रेंट उसका भी चल रहा है टेस्ट सीरीज का, ठीक है। तीनों में से जो आपको सूटेबल लगे, जहां आपको कमी गड़बड़ी लगे वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आता है इसके ऑब्जेक्ट। ये देखो मेंस का भी एक सवाल बनता है, तो दूसरा प्री में भी अगर आए तो आ सकता है, बाकी मेंस के हिसाब से बहुत सही है ये चीज़। ऑब्जेक्ट क्या है, उद्देश्य क्या थे इस एक्ट को बनाने के? इस एक्ट को बनाने के यही थे कि जो रेंट का प्रीमाइसिस होगा, किराए पे देने वाली जो जगह है उसको रेगुलेट करना है, कंट्रोल करना है, मनमर्जी तरह से ना तो कोई रेंट पे देगा ना खाली करवाएगा, ठीक है। और फटाफट ट्रायल करने के लिए इससे रिलेटेड है, ठीक है। एविक्शन का जो केस होगा उसकी फटाफट फटाफट ट्रायल करवानी है, कौन सी, बोनाफाइड रिक्वायरमेंट, क्योंकि भाई जल्दी चाहिए, रिटायर होके आ गए और उसकी भी नॉर्मल तरीके से साल साल दो दो साल चलती रहेगी ट्रायल, तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। और कंट्रोल ऑफ एविक्शन जो निकालते हैं मनमर्जी की तरह से, वहां पर क्या लगानी है, रोक लगानी है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो आता है पॉइंट, ये इंडेक्स आपने देख लिया, अब हम चलेंगे सेक्शन वन क्लियर हो गया आपका। नेक्स्ट हमारे पास आता है सेक्शन नंबर टू, वो क्या कहता है डेफिनेशन के बारे में। Total A to I definition है, हमने इसे देखो किस तरह से बांटा है। आधी चीज़ें जो ये चार्ट बनाते हैं ना, ये इसलिए बनाया जाता है ताकि आपको आंखों में चीज़ें याद हो सके और हेल्पफुल रहे वो एग्जाम में, है ना। देखो ए टू आई है, टोटल कितनी होती हैं, चार इधर लिखिए, चार इधर लिखिए, बीच में एक लिखिए, टोटल कितनी हुई, नौ हो गई, है ना। तो चार इधर, चार इधर, बीच में एक, है ना। बीच में कौन है, हमने फिट किया है, फैमिली मेंबर्स को फिट कर दिया है, ठीक है। एक तरफ किराएदार, एक तरफ मकान मालिक, है ना। देखो ये लैंडलॉर्ड इधर, इधर टीनेंट, ठीक है, और बीच में कौन है, फैमिली मेंबर। क्लियर, इजीली याद हो जाएगा आपको, है ना। तो हम देखते हैं इसमें क्या है। एकोमोडेशन मैं इंपॉर्टेंट बताती जाऊंगी। Accommodation, landlord very very important, lawful increase lease ये छोड़ दो, family member very very important, जो एडीजे का एग्जाम होता है एमपी में, वहां पर भी यहाँ से सवाल काफ़ी बार आए हुए हैं। फिर है रेंट कंट्रोलिंग अथॉरिटी, फिर है रिपील्ड एक्ट, आपको पता ही है, लास्ट का सेक्शन भी यही बताता है, सेविंग क्लॉज। फिर आता है स्टैंडर्ड रेंट इंपॉर्टेंट है, और एक टीनेंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है।
फिर उसके बाद हम हम डिटेल में चलते हैं, जो स्टार लगी हुई डेफिनेशन से इनको हम स्टेट उसमें देखेंगे डिटेल में। टू ए एकोमोडेशन ईजिली आपको याद हो जाएगा, ए ए फॉर एकोमोडेशन, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट भी देखिए, जो चीज़ आपको इंग्लिश में बहुत बढ़िया तरीके से मिल जाए, जो इजीली याद हो जाए ना, थोड़े मतलब ही बन जाओ, सिलेक्शन लेना है, ठीक है, ज्ञानी थोड़ी बनना है कि हिंदी में हर चीज़ होनी चाहिए। टू ए, ए है और एकोमोडेशन भी ए से स्टार्ट होता है, तो गलत होने का सवाल ही नहीं कहाँ अगर सेक्शन पूछा एकोमोडेशन टू ए, ठीक है। क्या बोलता है एकोमोडेशन क्या होती है चीज़? कोई भी बिल्डिंग है उसका कोई पार्ट है, है ना, जैसे हमारा पूरा हाउस होता है और उसमें कोई मैदान होता है वो, या सर्वेंट क्वार्टर, वो भी उसका पार्ट, ठीक है, चाहे वो रेजिडेंशियल पर्पज से हो, है ना, जो घर में रहते हैं लोग, या नॉन रेजिडेंशियल, इसका मतलब कमर्शियल तरीके से, ठीक है। कोई भी बिल्डिंग या तो किराए पे कैसे रहने के लिए दे रहे हो या किराए पे मकान उसको बिजनेस करने के लिए दे रहे हो, ठीक है, सिंपल सी बात, वो क्या कहलाती है? एकोमोडेशन कहलाती है। बट अब क्या इंक्लूड कर लिया है इसमें? इसमें इंक्लूड किया है लैंड सबसे पहले, garden, ground, garage, out house, very important, out house से यहाँ से सवाल बनता है, आरजेएस में भी आया हुआ था आउट हाउस क्या होते हैं, ठीक है, मतलब आउट हाउस को इंक्लूड किया है कि नहीं किया। फिर आता है फिटिंग, देते हैं ना आजकल आरओ की फिटिंग, एसी की फिटिंग, है ना, नल बिजली की फिटिंग, ये सब भी क्या होता है, बेनिफिशियल एंजॉय के लिए जो भी चीज़ काम आए वो सब फिटिंग्स, और किसमें शामिल होती है, एकोमोडेशन में। फिर आता है फर्नीचर, आजकल तो फर्नीचर भी प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। फिर आता है लैंडलॉर्ड, ये जो इंक्लूड वाली चीज़ है ना, यहाँ से क्वेश्चन आएगा which is include which is not include, clear है। फिर आता है लैंडलॉर्ड, वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, ध्यान से समझिएगा। ऐसा कोई व्यक्ति, पर्सन जो रिसीव करता है, मतलब लेता है, ऐसा कोई व्यक्ति जो लेता है क्या, किराया, रेंट, है ना, या एंटाइटल है लेने के लिए, क्या है, हकदार है। कैसे कैसे ले रहा है, ऑन his own account, खुद ही के खुद का मकान नाम पे है, खुद ही ले रहे हो, वहीं रह रहे हो, या किसी अन्य के नाम पे, जैसे हमारा दो तीन घर होते हैं तो सौंप देते हैं ना कि भाई साहब आप लेते रहना, या चाचा वगैरह को, है ना, या किसी अन्य पर्सन के अकाउंट पे ले रहा है, एज कैसे, ट्रस्टी, गार्जियन और रिसीवर। क्लियर है, ये तीनों याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपको ट्विस्ट करने की कोशिश की जाएगी। क्लियर हो गया लैंडलॉर्ड। नेक्स्ट आता है फैमिली मेंबर। अच्छा, लैंडलॉर्ड का सेक्शन याद रखिएगा टू बी। क्लियर है। नेक्स्ट आएगा ई फॉर, ई से क्या था, family member, okay, E and F, ऐसे आप कोरिलेट कर सकते हो, ई एफ, ठीक है। ई में क्या है, फैमिली है, ओके, वेरी इंपॉर्टेंट। देखो ये तो मैंने ऐसे बनाया हुआ है ये चार्ट, लेकिन आपको याद रखना है, अच्छे से फेयर से बना लेना। इस चार्ट से आपका एक भी क्वेश्चन कितना ट्विस्ट कर दो कभी गलत नहीं होगा। ये ए बीच में एक पर्सन है, आप देखना है ना, हम्म, एक इधर है, एक, चलो एक इधर भी हो, बट ये पर्सन है एक, है ना। इसका देखो सबसे पहले है ग्रैंडफादर, बड़े दादाजी, फिर आते हैं फादर, फैमिली मेंबर्स हैं ये, ठीक है, फिर आएंगी मदर और ग्रैंड मदर। क्लियर हो गए चार लोग। फिर उसके बाद आता है बेटा, बेटी, ठीक है, और बहन। लड़कियों के मामले में याद रखना, जैसे डॉटर बेटी हो गई, बहन बेटी है, है ना, तो इन बहन बेटियों के मामले में क्या याद रखना है आपको, अनमैरिड होना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्लियर है, क्या होना चाहिए, अनमैरिड होनी चाहिए ये। फिर उसके बाद आता है भाई भी साथ रहेगा, क्यों नहीं रहेगा, और जॉइंट फैमिली है तो भाई के बच्चे भी साथ, सन। फिर से भाई की डॉटर आ गई तो जब खुद की डॉटर अनमैरिड है तो भाई की भी कैसी होनी चाहिए, अनमैरिड डॉटर। क्लियर है। और फिर अकेला बंदा थोड़ी है, क्या है साउथ में उसका साथ में स्पाउस। स्पाउस का मतलब क्या होता है, साथी, मतलब पति या पत्नी दोनों। फिर आता है पेरेंटल अंकल, that means चाचा, और चाचा की वाइफ। क्लियर। और अगर चाचा जी नहीं रहे तो वो क्या हो गई, विडो, तो वो भी हो गई। क्लियर है। ये डायग्राम आप क्लियर कर लेना अपने माइंड में, अच्छा सा फेयर बना लो, पेस्ट कर लो। यहीं से क्वेश्चन बार बार घुमा घुमा के, स्पेशली, स्पेशली ये लड़कियों का जो मामला है ना, ये यहाँ से आपको घुमाएँगे। सिस्टर हो गई, ये यहाँ से आपको घुमाया जाएगा, और ये ठीक है, इनको मैरिड मैरिड कर देंगे, है ना। चलिए नेक्स्ट आता है टीनेंट। टीनेंट क्या मतलब, ऐसा कोई व्यक्ति जो क्या कर रहा है, वह व्यक्ति जिसके द्वारा पैसा दिया जा रहा है, किराया दिया जा रहा है, ऑन हुज अकाउंट, खुद के बिहाफ पर, है ना, और इंक्लूड क्या किया गया, सब टीनेंट। वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा आपका, ठीक है। Include tenant, include sub tenant, ठीक है। और कोई कौन कौन इंक्लूड नहीं है, ऐसा पर्सन इंक्लूड नहीं है जिसके विरुद्ध एविक्शन के ऑर्डर आ गए या डिक्री आ गई है, वो इंक्लूड नहीं है। क्लियर, क्योंकि उसको तो बाहर निकलना ही है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं सेक्शन नंबर थ्री, और इसी के साथ हमारा चैप्टर वन कंप्लीट हो जाएगा, और उसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है। वीडियो वरना थोड़ी लंबी हो जाएगी, हो रही है वैसे भी। वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, चैप्टर थ्री यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है एमपी में, ठीक है। क्या कहता है, act not apply on certain accommodation. ये एक्ट, ये जो अकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट है 1961 वाला, ये अप्लाई नहीं होता है। कहाँ अप्लाई नहीं होता है, देखिए गवर्नमेंट प्रॉपर्टी होते हैं ना, सरकारी जो, अ, बंगले होते हैं और आवास होते हैं, बिल्डिंग्स होती है, यूनिवर्सिटीज होती है, यहाँ अप्लाई नहीं होता है। गवर्नमेंट, नगर निगम हो गया, ठीक है। उसके बाद आता है लोकल अथॉरिटी जो होती है, है ना, लोकल अथॉरिटी की जो कोई प्रॉपर्टी है वो यूज आ रही है नॉन रेजिडेंशियल पर्पस से, वो भी यूज नहीं होगी, अ, वो भी उस पर भी एक्ट अप्लाई नहीं होगा लोकल अथॉरिटी, है ना, क्योंकि लोकल अथॉरिटी भी क्या होता है, गवर्नमेंट का ही पार्ट होता है। फिर आता है गवर्नमेंट, तीसरा पॉइंट है वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से समझिएगा इसको, कि गवर्नमेंट क्या कर सकती है। गवर्नमेंट मे एग्जेम्प्ट, गवर्नमेंट किसी को भी एग्जेम्प्ट कर सकती है, क्योंकि क्या होते हैं, गवर्नमेंट ही करता धरता है भाई, देखो, है ना। पहले ये कॉन्सेप्ट समझ लो, फिर एक फनी फैक्ट बताती हूँ, हमारी फैमिली का ही है। गवर्नमेंट क्या एग्जाम्प्ट कर सकती है किसी भी एकोमोडेशन को जो कि यूज हो रहा है किसके लिए? Educational purpose, point number one, religious, charitable institutions जो होते हैं इंक्लूडिंग नर्सिंग होम्स। ये तीन चार चीज़ों को याद रखना, educational, religious, charitable and nursing home. क्यों? क्योंकि क्या घुमा दिया था इसके अंदर, which is not था, विच है ना, गवर्नमेंट किसको अप्लाई नहीं करेगी, एग्जाम नहीं करेगी, और उसमें कल्चरल या वो लिखा हुआ था, ठीक है, कल्चरल इंस्टीट्यूशन, तो वो नहीं है इनमें ना। शब्दों पे, चाहे वो रिलीजियस वाला उसी को ही प्रोटेक्ट करता है कल्चरल को, लेकिन आपको तो शब्दों पे जो बेयर एक्ट में लिखा है वहीं पर स्टक हो जाना। क्लियर है? अब वो फनी फैक्ट सुन लो, गवर्नमेंट क्या एग्जाम्प्ट कर सकती है। इस पे क्या था कि अभी बच्चों के बोर्ड के एग्जाम के लिए यहाँ पर मना कर दिया है ना, कि बोर्ड के एग्जाम में कुछ फेरबदल कर रहे हैं। अब मम्मी बोल रही थी ऐसे कैसे हो सकता है, गवर्नमेंट ऐसे कैसे कर सकती है, बोर्ड के तो एग्जाम होंगे ही। तो हमारे पिताजी बोले, अब पिताजी तो पढ़े लिखे हैं, है ना, तो पिताजी बोले गजब करती हो, कैसे नहीं कर सकती गवर्नमेंट, क्या नहीं कर सकती। तो इतने में मैं बोल पड़ी बीच में, मम्मी जब गवर्नमेंट हमें हमारे ही घरों में बंद कर सकती है, लॉकडाउन कर सकती है, तो सोच लो गवर्नमेंट क्या कर सकती है। ठीक है, गवर्नमेंट कुछ भी कर सकती है। चलिए हम हम क्वेश्चन, I hope आपको अच्छा समझ में आया होगा कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए देखिए, MP Accommodation control Act कब से अप्लाई हुआ? तीस दिसंबर, ऊपर बता रखा है। पच्चीस को क्या था, जिंगल बेल जिंगल बेल, और उसके बाद तीस तारीख को ये अप्लाई हुआ था, ठीक है। और एमपी अकोमोडेशन किस पर apply, not an accommodation, section two A में बताया था ना, ए फॉर अकोमोडेशन, कौन सी चीज़ है अकोमोडेशन नहीं है, हाउस है, शॉप है, रेजिडेंशियल कमर्शियल, ठीक है। क्या एग्रीकल्चर लैंड है? नहीं, ठीक है, एग्रीकल्चर लैंड नहीं है। गुमटी तो होती है ना, जो ऊपर छत पे जाने का एक छोटा सा हाउस टाइप का होना था, वो गुमटी होती है, गुमटी इंक्लूड है, बट एग्रीकल्चर इंक्लूड नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आता है what is not included in accommodation. Accommodation में क्या इंक्लूड नहीं है? गार्डन था, गैराज था, पार्ट ऑफ बिल्डिंग था, हाँ था, बट गवर्नमेंट स्कूल बिल्डिंग नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अभी हमने देखा ना एग्जाम्पशन, ये एक्ट किस पर अप्लाई नहीं होता, गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज पर। क्लियर है? ऐसे क्वेश्चन यहाँ से घूम जाते हैं। अकोमोडेशन not include, देखा कितने तरह तरह से अकोमोडेशन से सवाल आ रहा है। अकोमोडेशन not include, garden है, गैराज है, फर्नीचर सप्लाइड है, any land being agriculture purpose, तो एग्रीकल्चर वाली लैंड क्या नहीं होती, अकोमोडेशन नहीं होती, वो तो क्या है, एग्रीकल्चर है ही, ठीक है। ये देखो, include accommodation include land other than agriculture land, ये थोड़ा सा ये देखो अकोमोडेशन और क्या लिखा हुआ है, land other than agriculture land, है ना, कृषि से भिन्न, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लो यहाँ पे, ठीक है। कितनी क्वेश्चंस आ रहे हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम देखते हैं ये हो गया। इसके बाद हम देखेंगे Any building not a part, वही एग्रीकल्चर पर्पस, ठीक है। फर्नीचर, क्या फर्नीचर एकोमोडेशन का पार्ट होता है? यस, इसका आंसर है यस। नेक्स्ट आएगा टू ई, ई में क्या था? फैमिली मेंबर। अब याद रखना फैमिली मेंबर क्या कहा था, बहुत ये तरह तरह से पूछा जाता है फैमिली मेंबर। पेरेंटल अंकल, चाचा की वाइफ थी, हाँ। ब्रदर था, हाँ। ब्रदर का सन था, हाँ। क्या डॉटर इन लॉ थी? नहीं। तो ये क्या आंसर हो जाएगा? Daughter in law. फिर एमपीसीजे में देखो 2013 में आया हुआ सवाल है, फैमिली मेंबर के पर्पज से कौन नहीं है, फैमिली मेंबर में कौन नहीं है, नॉट पूछा है। मैरिड डॉटर, पहले ही मैंने कहा था ना ये डॉटर्स बेटियाँ जो है यही आपको गड़बड़ करवाएँगी, ठीक है। नेक्स्ट फिर से यही वही एक ही तरह के सवाल है ना। टू ई में देख लो, टू ई में वही फैमिली मेंबर है ना, और इसकी ट्रिक भी बताई थी मैंने, ई और एफ, एफ से फैमिली थी ना, ई एफ, क्लियर है। सिस्टर सन ये भी नहीं थे, है ना। देख लो हर जगह लड़कियों का वो डाल के आपको गुमराह किया जाएगा, सावधान रहिए। नेक्स्ट आता है which one is not correct answer, ठीक है। गवर्नमेंट में बाय नोटिफिकेशन एग्जेम्प्ट फ्रॉम ऑल और है, मतलब गवर्नमेंट कौन सी है एग्जेम्प्ट किस किस को करेगी, तो आपको which is not बताना है, है ना, किसको नहीं करेगी, that means. तो एजुकेशनल था, है ना, चैरिटेबल था, रिलीजियस था, था रिलीजियस, बट क्या नहीं था, कल्चरल नहीं था, कहा था ना ऊपर कल्चरल, याद रखना एजुकेशनल, चैरिटेबल, रिलीजियस, और क्या नहीं है, कल्चरल नहीं है। जैसे ही कल्चरल नहीं है उसका मतलब यही आपका क्या है, आंसर है। पढ़ते समय जिस तरह से ये मैंने देखो पेंसिल से अंडरलाइन किया हुआ ना, सेम यही तरीका होता है। आप अब देखो वहाँ तो वो नहीं मिलेगा, लेकिन आप अपने अच्छे से ऐसे जो ये वर्ड्स होते हैं ना इनको हाईलाइट किया करो, अंडरलाइन किया करो, यहीं से पता चलेगा नॉट। तो देखो ये इधर ये है, ये है, ये है, ये नहीं है, तो जैसे ये नहीं है वैसे ही आंसर ये हो गया, ठीक है। इसी के साथ हम आपसे विदा लेना चाहेंगे। ये वीडियो हमारा यहीं पर समाप्त होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। ये है चैप्टर नंबर वन, चैप्टर टू और थ्री को हम देखेंगे, ठीक है। अभी के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और, और एक चीज़ और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी, आरजेएस की देखो फिर से वही बताऊँगी, नोटिफाई हो चुकी है, हमारा बैच भी चल रहा है, अनाउंस हो चुका है। लोकल एक्ट के लिए भी चल रहा है, आप चाहें तो लोकल वाला भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें आठ नौ एक्ट हैं, और फुल वाला जो है वो फुल वाला भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और एमपी के लिए तीनों स्टार्ट हैं, एमपी, एमपी के लिए क्या कहते हैं, एमपी फुल कोर्स भी है, लोकल एक्ट भी है और टेस्ट सीरीज भी है, ठीक है। तीनों में से जो चाहें वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और बिहार एपीओ की भी डेट जो है उनके अकॉर्डिंग फैब में होना है, तो वो भी हमारा ज्वाइन हो चुका है, उसमें हमने स्टार्ट कर दिया है, और आप चाहें तो उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.